दोस्तों, आज हम बात करेंगे महाभारत के युद्ध में सर्वशक्तिशाली धनुष किसके पास था, अर्जुन के पास या फिर कर्ण के पास। अर्जुन के पास गांडीव और कर्ण के पास विजय धनुष था। तो इन दोनों में से सर्वशक्तिशाली धनुष किसके पास था जो पूरे महाभारत को युद्ध में विजय की ओर ले जाने वाला था? दोस्तों, महाभारत के युद्ध में कर्ण और अर्जुन के पास बेहद ही घातक, शक्तिशाली और दिव्य धनुष थे। अर्जुन के पास गांडीव और कर्ण के पास विजय धनुष था। दोनों ही धनुष बेहद ही शक्तिशाली थे। कर्ण को भगवान परशुराम जी ने ये धनुष दिया था, जबकि महाभारत की कथा के मुताबिक अर्जुन को रथ और गांडीव धनुष श्री अग्निदेव जी ने दिया था। दोस्तों, अर्जुन के गांडीव धनुष में कुछ मुख्य विशेषताएं थी और वे दिव्य भी था, जो कि अग्निदेव ने अर्जुन को दिया था ताकि वे किसी भी परिस्थिति में हार का सामना ना कर पाए और इस धनुष से सभी को परास्त कर सके। अर्जुन के गांडीव धनुष की कुछ मुख्य विशेषताएं थी। अर्जुन का गांडीव धनुष अत्यंत ही शक्तिशाली था। गांडीव से एक साथ अनेकों तीरों को छोड़ा जा सकता था और दुश्मनों को आसानी से परास्त भी किया जा सकता था। वे किसी भी दुश्मन का नाम लेकर उसे परास्त करने में सक्षम था। दोस्तों, अर्जुन के गांडीव में एक अक्षय तरकश भी था जिसमें तीर कभी भी खत्म नहीं होते थे। गांडीव में दिव्य शक्तियां निहित थी। यह एक महाशक्तिशाली दिव्य अस्त्र था जो कभी भी तीरों से समाप्त नहीं होता था। दोस्तों, अर्जुन के गांडीव में एक अचूक निशाना भी विद्यमान था। अर्जुन के गांडीव से छोड़े गए तीर हमेशा निशाने पर लगते थे, जो कि अर्जुन को निशानेबाजी और कौशल में सटीकता का संयोजन और उसे अजय योद्धा बनाता था। गांडीव की शक्ति इतनी दिव्य थी कि इसका प्रयोग करके अर्जुन किसी भी लक्ष्य को आसानी से भेज सकता था और उसका निशाना हमेशा सीधा रहता था, कभी भी अचूकता नहीं था, हमेशा निशाने पर ही तीर जाके लगते थे। तो इन्हीं दिव्यताओं की वजह से अर्जुन का गांडीव धनुष सर्वशक्तिशाली था। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कर्ण के विजय धनुष के बारे में। भगवान श्री कृष्ण जी ने भी कर्ण के विजय धनुष की तारीफ करते हुए कहा है, हे अर्जुन, मैं सारथी रूप में और हनुमान जी सूक्ष्म रूप में तुम्हारे रथ पर सवार हैं, लेकिन फिर भी कर्ण का चलाया हुआ तीर तुम्हारे रथ को कुछ दूर तक घसीटने में सफल रहा है। तुम तो कर्ण के पराक्रम और उसके धनुष की शक्ति का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। कर्ण के पास जो विजय धनुष है वे इस महाभारत के युद्ध को जीतने में पूरी तरीके से उसका सहयोग कर सकता है। इन्हीं बातों को अर्जुन समझता है और विजय धनुष के बारे में कुछ और विशेषताएं पूछने के लिए श्री कृष्ण जी से अनुरोध करता है। श्री कृष्ण जी कहते हैं, कर्ण का विजय धनुष अभेद घेरा है। कर्ण के विजय धनुष का कोई खंडित नहीं कर सकता है। कर्ण का विजय धनुष मंत्रों से इस प्रकार अभिमंत्रित था कि यह धनुष जिस भी योद्धा के हाथ में होता है उसके चारों तरफ एक अभेद घेरा बना देता था। कर्ण का विजय धनुष और अर्जुन के गांडीव धनुष जितना ही शक्तिशाली था। कर्ण एक ऐसा अभेद घेरा बना सकता था जिसे कोई भी तोड़ नहीं सकता था। इसके साथ ही कर्ण को उनके विजय धनुष के साथ नहीं मारा जा सकता था। श्री कृष्ण जी इस बात को जानते थे। युद्ध में जब कर्ण का रथ एक गड्ढे में फंस गया तो उसे निकालने के लिए कर्ण ने अपने विजय धनुष को रथ में छोड़ा और नीचे उतर गए। उसी समय अर्जुन ने अपने गांडीव से तीर चलाया और कर्ण का वध कर दिया। इन्हीं बातों से आप समझ सकते हैं कि कर्ण का विजय धनुष कितना सर्वशक्तिशाली और कितना दिव्य था कि उसके होते हुए वे कर्ण का वध नहीं कर सकते थे। दोस्तों, कर्ण और अर्जुन दोनों ही सर्व दोनों ही सर्वशक्तिशाली योद्धा थे। महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण जी ने अर्जुन का साथ दिया और सत्य की जीत हुई, अधर्म का नाश हुआ और धर्म की विजय हुई। इन्हीं कारणों से अर्जुन को छल से कर्ण को मारना पड़ा ताकि धर्म ताकि धर्म की जीत हो और धर्म धरती पर विद्यमान रहे। दोस्तों, ऐसी ही वीडियोस के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपना पूरा प्यार।